दोस्तों आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपको कॉल पे आने वाली छोटी छोटी Problem का सॉल्यूशन मिलने वाला है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं Tech Gori. So without wasting any more time let's get started. पहली जो Problem है दोस्तों, जब हम किसी के साथ कॉल पे बात कर रहे होते हैं तो उस टाइम कोई थर्ड पर्सन हमें कॉल करता है तो उस कॉल का नोटिफिकेशन हमारे कॉल के ऊपर नहीं आता है और हमें पता ही नहीं चलता कि थर्ड पर्सन हमें कॉल कर रहा है। इसको ठीक कैसे करना है, इसका सोल्यूशन बहुत ईजी है। यहाँ पे कॉल पे आपको जाना है और यहाँ पे 3 डॉट पे आपको क्लिक कर लेना है साइड में, और यहाँ पे आपको सेटिंग पे जाना है और यहाँ पे आपको कॉलिंग अकाउंट पे यहाँ पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपको ऑपरेटर रिलेटेड सेटिंग पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉल वेटिंग का ये जो फीचर्स है ये ऑफ हो रखा है, तो इसे आप ऑन कर दीजिएगा। बस इसके बाद जब भी आप किसी पर्सन के साथ बात कर रहे होंगे और थर्ड पर्सन कोई कॉल करेगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और दोस्तों दूसरी जो Problem हमें कॉल पे होती है कि हम जो है कॉल पे वीडियो कॉल नहीं कर पाते हैं। इसका रीज़न है, यहाँ पे मैं 3 डॉट पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वीडियो कॉल का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है, क्योंकि दोस्तों हो सकता है जिसको भी आप कॉल करें उनका फ़ोन जो है वीडियो कॉल सपोर्ट ना करता होगा, कॉलिंग वाला फीचर्स में जो वीडियो कॉल आता है, और या फिर उनका कोई और नंबर है, एयरटेल का है, वोडाफोन का है, आइडिया का है, तो भी फिर भी कॉल नहीं होगा। अभी दोस्तों मैंने अपने दोस्त को कॉल किया है जिनका नंबर की यहाँ पे जियो का है, और यहाँ पे 3 डॉट पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वीडियो कॉल का ऑप्शन आ गया है, क्योंकि यहाँ पे ये सपोर्ट करता है, यानी जियो टू जियो यहाँ पे जो है सपोर्ट करेगा वीडियो कॉल। और अगर मैं जियो टू एयरटेल अगर कॉल करूँगा वीडियो कॉल तो सपोर्ट नहीं करेगा। इसका ये मतलब है कि सेम नंबर हर एक ऑपरेटर का होना चाहिए तभी वीडियो कॉल होता है। और तीसरी जो Problem हमें हो रही है कि कोई भी कॉल करता है तो हमारे जो मोबाइल है वो फ्लैश ब्लिंक नहीं कर रहा है, मतलब फ्लैश लाइट नहीं जल रही है। तो इसका क्या रीज़न है, इसका मैं आपको यहाँ पे कॉलिंग पे जाएंगे, हम 3 डॉट पर क्लिक करेंगे, सेटिंग पे जाएंगे और यहाँ पे हम कॉलिंग अकाउंट पे जाएंगे, मोर सेटिंग पे जाएंगे और यहाँ पे फ्लैश ऑन कॉल को इसको आप ऑन कर दीजिएगा। जब भी कोई कॉल करेगा तो आपके जो मोबाइल की फ्लैश लाइट है वो ब्लिंक कर देगी, मतलब जलना चालू हो जाएगी और आपको पता चल जाएगा कि हाँ भाई जेब में कोई फ़ोन आ रहा है आपको। और चौथी जो Problem हमें कॉल पे होती है कि जब भी हमें कोई पर्सन कॉल करता है तो वो कॉल हमारे पे ना आके किसी थर्ड पर्सन के पास चले जाता है। तो इसका एक ही रीज़न है कि आपके मोबाइल में Call forwarding का जो ऑप्शन है वो ऑन हो रखा है। और इसके लिए हमें कॉलिंग पे जाना है और यहाँ पे 3 डॉट पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे हम कॉलिंग अकाउंट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ऑपरेटर रिलेटेड सेटिंग पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम Call forwarding का यहाँ पे ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे वॉइस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये ऑन हो रखा है और यहाँ पे नंबर भी है। तो इस जो भी कॉल मेरे को आ रही है ना, जब मेरे इस मोबाइल में नेटवर्क नहीं रहता है तो उस टाइम जो है मेरे को जो भी पर्सन कॉल करता है तो वो कॉल सारी जो है इस नंबर पे चले जाती है। इसी का यही रीज़न है कि ये ऑन है, इसको हम ऑफ कर देंगे यहाँ से। इसके बाद जो भी कॉल आएगा ना वो डायरेक्ट अब हमको आएगा। और पांचवी जो Problem है कि कॉल पे अपना मनपसंद सॉन्ग कैसे लगाएं, यानी कोई भी पर्सन हमें कॉल करे तो उस समय हमारा मनपसंद सॉन्ग जो आना चाहिए। इसके लिए गाइज आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है और यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा और स्क्रॉल डाउन करेंगे। यहाँ पे ringtone का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको ऑन this device, तो ये जितने भी सॉन्ग है ये डिफ़ॉल्ट वाले जो है सिस्टम ringtone है जो कि मोबाइल में पहले से ही दिए होते हैं। यहाँ पे ऑन this device पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जितने भी ये सारे सॉन्ग है ये आपके मोबाइल के सॉन्ग है। तो जो भी आप एक बार सुन लेना कि कौन सा सॉन्ग आपका मनपसंद का है। जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ ये वाला और इस पे मैंने क्लिक कर दिया। अगर आपको लगता है ये आपका मनपसंद सॉन्ग नहीं यही है तो इस पे आप क्लिक ना करके जो भी मतलब यहाँ पे आपका है वो आप क्लिक करके उसके बाद बैक हो जाना और यहाँ पे वो सेट हो जाएगा इस तरीके से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। तो ये बहुत ही ईजी सिंपल तरीका है जो कि हमें Problem सॉल्व मैंने आपके की।
I hope दोस्तों आपको कॉल पे आने वाली Problem का सॉल्यूशन मिल गया होगा। और अगर आपको इसके अलावा भी कोई Problem कॉल पे आ रही है तो आप मेरे को comment बॉक्स में बता सकते हैं। मिलेंगे दोस्तों आपको एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। बाय बाय दोस्तों।